नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज की हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं संत रामानुजाचार्य की जो विशाल प्रतिमा है statue of equality, प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा उसका भी हाल फिलहाल में उद्घाटन किया गया है। तो हम जानने वाले हैं कि भाई क्या-क्या खास है इस प्रतिमा के अंदर और कौन थे संत रामानुजाचार्य, उनकी जीवनी के बारे में थोड़ा बहुत हम आपको बताएंगे। साथ ही साथ उन्होंने क्या कंट्रीब्यूशन किया है समाज में उसके बारे में भी चर्चा करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को जो इस वीडियो से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन की पीडीएफ कहाँ मिलेगी, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो यही होता है कि जो पीडीएफ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है, तो जाकर आप वो ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आप लोगों को इस वीडियो की पीडीएफ मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी इस वीडियो को। तो 5 फरवरी को हैदराबाद में रामानुजाचार्य की विशाल प्रतिमा statue of equality का उद्घाटन किया गया है प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा। वसुधैव कुटुंबकम, वसुधैव कुटुंबकम यानी दुनिया एक परिवार, उनका जो ये विचार था उनको कायम रखते हुए उनकी 1000वीं जयंती को समानता के त्योहार के रूप में मनाया जा रहा है। क्लियर। अब प्रतिमा के बारे में जो ये स्टैचू है इनके बारे में बात कर लेते हैं कि क्या खास है इसके अंदर। इसकी जो ऊंचाई है वो 216 फीट है। ये पंचलोह यानी जो पांच धातुओं से मिलकर बनी है, सोना, चांदी, तांबा, पीतल और जस्ता, इन पांचों धातुओं को मिलाकर ये जो स्टैचू है इसको बनाया गया है। और यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये बैठी हुई मुद्रा में धातु की बैठी हुई मुद्रा में धातु की दुनिया में सबसे ऊंची प्रतिमाओं में से एक है, यानी सिटिंग पोजीशन में जो ये है वो सबसे ऊंची मेटलिक एक स्टैचू है। इस चीज का ध्यान रखना है आपको। अब ये प्रतिमा जो है वो भद्रवेदी, कहां पर इसको आ, मतलब कि रखा गया है, तो ये एक भद्रवेदी नाम की एक 54 फीट की एक ऊंची इमारत है, वहां पर इनको स्थापित किया गया है। अच्छा, इसमें इस जो भद्रवेदी इसमें क्या क्या है, इसमें एक वैदिक, वैदिक डिजिटल पुस्तकालय है और अनुसंधान केंद्र है, प्राचीन भारतीय ग्रंथ है, एक थिएटर भी है और उस थिएटर में जो रामानुजाचार्य के कई कार्यों का विवरण कर देने वाली शैक्षिक गैलरी का भी आदि इन चीजों को भी शामिल किया गया है। क्लियर। अब थोड़ा बहुत जीवन के बारे में जान लेते हैं कि इनका जीवन मतलब कि इनका जन्म कब हुआ था। जो संत रामानुजाचार्य हैं इनका जन्म हुआ था 1070 ईस्वी में तमिलनाडु में श्री पेरम्बदूर के में ये जो था इनका जन्म हुआ था। जो ये थे वैदिक काल के एक फिलोसफर, समाज सुधारक के रूप में इनको जाना जाता है। जन्म के समय इनका नाम लक्ष्मण रखा गया था और इनको इलाया पेरुमल के नाम से भी जाना जाता है। इलाया पेरुमल का मतलब होता है दीप्तिमान, यानी जो ग्लो करे, जो चमक रहे हैं, उन इसका मतलब यही होता है। अब यहां पर आगे चलें, इन्होंने काफी ज्यादा सोशल इक्वालिटी के ऊपर, सामाजिक यानी equality, social equality, social justice, यहां पर बहुत ज्यादा इनका समर्थन किया था और पूरे भारत की यात्रा की थी। और इन्होंने भक्ति आंदोलन को फिर से पुनर्जीवित किया था और अपने उपदेशों में जो ये हैं इन्होंने भक्ति विचारधाराओं को प्रेरित भी किया था, जिनमें अन्नामाचार्य, भक्त रामदास, त्यागराज, कबीर और मीराबाई जैसे कवियों को काफी ज्यादा प्रेरणा मिली थी रामानुजाचार्य जी से। रामानुजाचार्य वेदांत के विशिष्टा देवतवाद, ये काफी इंपॉर्टेंट है, विशिष्ट देव द्वैतवाद की उपशाखा के मुख्य प्रस्तावक के रूप में प्रसिद्ध थे। अभी इसकी बात करेंगे ये क्या होता है। विशिष्ट, विशिष्ट द्वैत वेदांत एक फिलोसफी की एक शाखा है जिसमें अद्वैतवादी परंपरा है। अद्वैतवादी की परंपरा का मतलब जिसमें ब्रह्मा जी को ही अस्तित्व माना गया है, लेकिन उनके काफी सारे रूपों को स्वीकार भी किया गया है। उन्होंने नवरत्नों नाम की एक प्रसिद्ध नौ शास्त्रों की रचना भी की थी और साथ ही साथ वैदिक शास्त्रों पर कई भाष्यों की रचना भी की थी। क्लियर। रामानुज के जो राम संत रामानुजाचार्य जी हैं उनके सबसे महत्वपूर्ण लेखों में वेदांत सूत्र पर उनकी टिप्पणी, श्री भाष्य या सच्ची टिप्पणी और श्रीमद् भगवत गीता पर उनकी टिप्पणी, गीता भाष्य या गीता पर टिप्पणी शामिल है। और उनके जो लेखन में आते हैं वेदांत संग्रह यानी वेदों का, वेद के अर्थ का सारांश है, वेदांत सार यानी वेदांत का सार और वेदांत दीप यानी वेदांत का दीपक, ये सब इसके अंदर शामिल है। उन्होंने काफी ज्यादा जोर दिया था कि भाई जो प्रकृति है उसका शो-, उसका शोषण मत करो, संसाधनों का अति दोहन मत करो। तो उन्होंने कहा कि सबको एक साथ मिलकर रहना होगा, मतलब कि जितनी प्रकृति है उसके जो संसाधन है इसका अति दोहन नहीं करना है। Statue of Equality के बारे में बात करें, देखिए रामानुजाचार्य जो थे सदियों पहले से ही लोगों को जो वर्गों में जो कास्टिज्म में बटे हुए थे उनमें ही वो सामाजिक समानता के परोपकार थे। उन्होंने समाज में जाति या जो स्थिति पर आधारित सभी लोगों को यह कहा था कि जो आप मंदिरों के दरवाजे खोलिए उन लोगों के लिए जिनको मंदिर में आने नहीं दिया जा रहा था। और ये बात तब की है जब उस वक्त समाज में जातियों के कुछ जातियों के जो लोग हैं उनको अंदर आने की अनुमति नहीं होती थी, तब ये सोशल रिफॉर्म के रूप में जाने जाते हैं। उन्होंने शिक्षा को उन लोगों तक पहुंचाया था जो जिन तक शिक्षा नहीं पहुंची हुई थी, वंचित थे वो उससे। और उनका सबसे बड़ा योगदान था वसुदेव कुटुंबकम, जो उनकी अवधारणा, मतलब इसका मतलब होता है सारा ब्रह्मांड एक परिवार है, सबको एक समान रहने का अधिकार है। इन्होंने ये बात बोली थी और अपने भी भाषणों के माध्यम से उन्होंने मंदिरों के अंदर सोशल जस्टिस और इक्वालिटी लाने के लिए काफी ज्यादा पूरे देश के अंदर ये और काफी टाइम तक यात्रा की थी और अपने विचारों को दूर दूर तक ये पहुंचाया भी था। उन्होंने सामाजिक रूप में मतलब कि जो पिछड़े हुए लोग थे उनको गले लगाया और उनकी जैसी स्थिति थी और जो उनकी स्थिति की गई थी उनकी काफी ज्यादा उन्होंने निंदा भी की थी। और जो रॉयल कोर्ट्स थे उनको कहा था कि आपको इनको समान व्यवहार करना होगा इनके साथ। इन्होंने कहा था कि आप ईश्वर की भक्ति करके करुणा, विनम्रता और समानता और आपसी सम्मान के माध्यम से भी आप मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं। और ये जो बात जो बोली गई थी इसे श्री वैष्णव संप्रदाय के रूप में जाना जाता है।
Ramanujacharya ने सामाजिक, सांस्कृतिक, लैंगिक, शिक्षा और आर्थिक भेदभावों से लाखों लोगों को इस मूलभूत विश्वास के साथ मुक्त किया था कि राष्ट्रीय, लिंग, जाति, पद से भी पहले मनुष्य का समान, मतलब ये सर्वोपरि है। तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको इस वीडियो में पता चली हैं। साथ ही साथ आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और पीडीएफ जो है वो आप लोगों को टेलीग्राम का एक चैनल दिया मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, तो जाकर आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.